हम उनसे तो जवड़ा कर सकते हैं जो सामने से जवड़ा करते हैं या सामने से बुरा बोलते हैं उनको आंसर दे लेते हैं जिनका दिखता है कि ये कुछ हमारा बुरा चाहते हैं लेकिन उनका क्या करें जो मुस्करा कर चल करते हैं जो कि चेरे पर तो मुस्करा रखते हैं ले छुपे हुए जो हमारे दुश्मान है, उनको कैसे निटा जाए, जो कि हमारे चेरे पर तो हम को दिखाते हैं हम अपने हैं, वठो अंदर से अपने नहीं होते हैं, हम उसकूरा कर चल करते हैं, जिसक Mensch को बिल्कुल पहचान नहीं हो पाती, ये बहुत ही, हर एंसान की जिन्ग उसकोख करते हैं बट जब हमको हस्ते चेरों के पीछे से हम ुआ कि हैंना चूटी सी बात लेकिन इसी भी अपने मन को दिमाग खोल के रखिए आप पॉजिटिवी सोचिए और साथ में नेगेटिव भी सोचिए किसी इंसान को पढ़ना चाहते हैं तो उसका नेगेटिव पन भी ध्यान में रखिए और पॉजिटिव पन भी ध्यान में रखिए चार अपने दिमाग की और अपनी आखें दोनों को खोल के रखिए दिल की होती है वो ना सहन करें जब तक हमारी मन की आखें बंद रहती हैं दिमाग की आखें बंद रहती हैं हम सिर्फ इमोशनल वेसे प्यार भरी अंखों से उनको देखते हैं और जब वो हमारे से छल कर जाते हैं तो हम बहुत उपी होते हैं तो इससे अच्छा यह है कि हम उन मुश कुराते वे चेहरे जो हमारे से छल कर जाते हैं उनसे बचने के लिए थोड़ा सा अपने को स्ट्रॉंग बनाईए थोड़ा सा अपने आउपको ताकतवार बनाईए और बोलते हैं हर किरदार को जो किरदार आपके सामने वो दिखा रहा है उस किरदार के किरदार के पीछे त करके बताइए थाकि आपके कमेंट से मुझे ये मैं खुद मोटिवेट हो जाती है वह आपको ये बातें दिल को छूग हैं कि यसे सच्छा होती है जीवर में तो जरूर मुझे करके बताइएगा कि ये नहीं डेक्ते प्रसक्तियों रीडियों लवली टॉक्स देखिए और मुझे जुरूर कमेंट्स करके बताएए बावाई